और पहला रिएक्शन मेरे चेहरे पर मुस्कान थी। थोड़ा और आगे बढ़ी तो निर्भया की माँ को और हैदराबाद की बेटी के माता पिता को इसमें तसल्ली जताते हुए देखा कि उन सबको खुशी है, देश को खुशी है। हैदराबाद की तो पुलिस के हाथ में महिलाएं राखी बांध रही हैं, फूलों से नहलाया जा रहा है। लेकिन दूसरी तरफ देखूँ तो दुर्भाग्य भी है कि आज इन एनकाउंटर्स की इस तरीके से भागते हुए आरोपियों को मारने की ज़रूरत क्यों पड़ी और उस पर जश्न और खुशी मनाई जा रही है, क्योंकि साफ दिखाता है देश की सरकारें, राज्य सरकारें, आपका प्रशासन, आपकी पुलिस, आपकी कानून व्यवस्था सब पूरी तरह से पिछले कुछ सालों से लगातार देखते आ रहे हैं, नाकाम रही हैं।
नमस्कार, आपके साथ मैं हूं Aqil Raza. दिल्ली के लाल किले पर इस वक्त मैं मौजूद हूं। मेरे साथ हैं ALKA LAMBA जी। पिछली घटना हैदराबाद की, पूरा देश आक्रोश में था, सड़कों पर था। पहली प्रतिक्रिया आज सुबह की पुलिस की कार्रवाई को देखकर क्या कहना
देखिए, सुबह जब उठी, आँख खुली और ख़बर पड़ी कि हैदराबाद की हमारी जो डॉक्टर बेटी थी उसका गैंग रेप करके ज़िंदा जलाने वालों को हैदराबाद की पुलिस ने मुठभेड़ में जब वो भागने की कोशिश कर रहे थे उन्हें गोली मार दी और वो चारों अब नहीं रहे। पहले तो यकीन ही नहीं हुआ, लगा ऐसा कैसे हो सकता है, लेकिन जब खबर पड़ी तो यकीन हुआ कि ये सच है, ऐसा हो गया है। और पहला रिएक्शन मेरे चेहरे पर मुस्कान थी। थोड़ा और आगे बढ़ी तो निर्भया की माँ को और हैदराबाद की बेटी के माता पिता को इसमें तसल्ली जताते हुए देखा कि उन सबको खुशी है, देश को खुशी है। हैदराबाद की तो पुलिस के हाथ में महिलाएं राखी बांध रही हैं, फूलों से नहलाया जा रहा है। लेकिन दूसरी तरफ देखूं तो दुर्भाग्य भी है कि आज इन एनकाउंटर्स की इस तरीके से भागते हुए आरोपियों को मारने की ज़रूरत क्यों पड़ी और उस पर जश्न और खुशी मनाई जा रही है, क्योंकि साफ दिखाता है देश की सरकारें, राज्य सरकारें, आपका प्रशासन, आपकी पुलिस, आपकी कानून व्यवस्था सब पूरी तरह से पिछले कुछ सालों से लगातार देखते आ रहे हैं, नाकाम रही हैं हमारी बेटियों को न्याय दिलाने के लिए। हमें लगा था निर्भया के बाद चीज़ें थमेंगी, लेकिन कुछ थमता नहीं है। अभी कल हैदराबाद की घटना के बाद लगा कि अब लोगों में गुस्सा है, खून उबल रहा है, लेकिन वो खून ठंडा भी नहीं हुआ, पता लगता है उन्नाव की बेटी को भी जला दिया गया है और जलाने वालों को बेल दे दी गई थी। तो लगता है कि कब थमेगा। और पार्लियामेंट में प्याज पे चर्चा हो रही है, सांसदों के खाने की सब्सिडी पे चर्चा हो रही है। दूसरी तरफ दो बेटियां, एक को जला के मार दिया गया हैदराबाद की डॉक्टर बेटी को, दूसरी 90% हालत में जली हुई आज अस्पताल में ज़िंदगी मौत में जूझ रही है। लोग दुआएं कर रहे हैं उनके लिए। सो मुझे लगता है कि सरकारों को सबक लेना होगा। और राज्यवर्धन राठौड़ भाजपा के सांसद हैं, मंत्री रहे, उनका भी बयान एबीपी न्यूज़ पे चौंकाने वाला था। उन्होंने कहा कि हैदराबाद पुलिस को हमने सरकारों ने काम करने दिया, यानी कि आज तक उन्हें रोका किसने हुआ था।
पुलिस तो कह ही रही थी हम पे दबाव होता है नेताओं का, फ़ोन आ जाते हैं बचाने के लिए। और सबसे बड़ी बात, जो हमारे सांसद विधायक हैं उनके खुद के ऊपर बलात्कार के आरोपी हैं और वो संसद में बैठे, वो क्या उम्मीद करते हो ऐसा कोई कानून लाकर लागू होने देंगे जो हमारी बेटियों को सुरक्षा दे। मुझे लगता है गिरेबान में झांकने की सबको ज़रूरत है। पार्टियों ने बलात्कारियों को टिकट दी, हमने वोट दिया, सांसद बना दिया, आज उस मंदिर, उस सांसद संसद से उम्मीद करते हैं न्याय होगा, नहीं होगा।
मैम, इस घटना के बाद अब जो पुलिस की कार्रवाई है उसके बाद क्या लगता है यूपी में जिस तरीके से उन्नाव के दो मामले सामने आए, इससे पहले कुलदीप सिंह सेंगर का मामला है और अभी हाल ही में चलाया गया, तो क्या लगता है कि पुलिस को या यूपी सरकार को या बाकी के राज्यों को भी कुछ सीख लेने की ज़रूरत है या कुछ ऐसा काम करेंगे, कार्रवाई करेंगे?
नहीं, मैं नहीं कहती इस इनकाउंटर से सीखने की किसी को भी ज़रूरत है कि उन्होंने, पुलिस ने भागते हुए आरोपियों को पकड़ा और इनकाउंटर कर दिया उनका, आप भी ये सब करिए, हम नहीं चाहते, ये रास्ता नहीं है, हमें मालूम है, ये तो हो गया। अब हो गया है तो उसमें दो तरह के लोग हैं जो उस रास्ते के ऊपर चर्चा कर रहे हैं और मेरे जैसे कुछ लोग मंजिल पे बात कर रहे हैं कि हैदराबाद की बेटी की तरह के माँ बाप को, पिता को निर्भया की माँ की तरह संघर्ष नहीं करना पड़ रहा, 7 साल से न्याय के लिए लड़ना नहीं पड़ रहा। तो मैं मंजिल देख रही हूँ, उस माँ बाप के चेहरों के सुकून को देख रही हूँ जो इन अपराधियों के बाद। अब मैं अगर मेरे चाहने न चाहने से नहीं होगा, लोगों के चाहने से नहीं होगा जो जश्न मना रहे हैं, इस सरकारों को गंभीरता से लेना होगा। क्या ये इनकाउंटर हल है? क्या यही तरीके हैं? या तरीका है कि फास्ट ट्रैक कोर्ट बनाई जाए, स्पेशल कोर्ट बनाई जाए, महीने 2 महीने में सारी सुनवाइयाँ पूरी करके दोषी पाते फांसियों पर चढ़ाना शुरू करिए। 35,000 मामले हैं, 5,000 नहीं, 35,000 नहीं, 500 नहीं, 5 लोगों को भी फांसी चढ़ा दिया गया होता फास्ट ट्रैक कोर्ट में पूरी कार्रवाई के बाद, तो शायद ये सब ना होता। लेकिन सब बचाने में लगे हैं पीड़िता और उसके परिवार आज भी पूरी तरह से जो इस दौर में, इसीलिए शायद मुझे लगता है आज देश भर में जश्न का माहौल है। मैं रास्ते के ऊपर जो चर्चा कर रहे हैं, मैं उन पर प्रश्न नहीं कर रही हूँ। क्यों लोकतंत्र है वो उस पर चर्चा कर रहे हैं कि आप रास्ता अपनाया हैदराबाद की पुलिस ने और हम मंजिल पे हैं कि यही हर्ष होना चाहिए। तरीका क्या है अलग बात है, चर्चा करिए, चर्चा करिए, तरीके हैं हमारे पास, लेकिन वो तरीके काम नहीं कर रहे हैं।
तो क्या लगता है अभी जिस तरीके से देश में एक खुशी का माहौल है, आम जनता जो है वो खुश है पुलिस की इस कार्रवाई से, तो सरकार को किस नज़र से इसको देखना चाहिए? क्या ये रास्ता किस तरीके से देखना चाहिए या फिर जैसा आपने कहा फास्ट ट्रैक कोर्ट पर तेज़ सुनवाई हो, इस तरीके के जो मुद्दे हैं उन्हें एकदम निपटाया जाए?
देखिए, मैं फिर कहूँगी, ये जो जश्न पूरे देश भर के लोग जो भी मना रहे हैं, वो व्यवस्था के ऊपर एक बहुत जोरदार तमाचा भी मार रहे हैं कि हम इस तरह की कार्रवाइयों का समर्थन करने पर, खड़े होने पर मजबूर हैं और आपके मुंह पर तमाचा है जोरदार। जनता ये चाहती थी कि अगर अपराधी है, फास्ट ट्रैक कोर्ट में सुनवाई करके दोषी करार होते हैं तो फांसी दें, लेकिन आप नहीं दे रहे थे, इसलिए ये तमाचा आपके ऊपर है कि जब लोग जश्न मनाने आज इस तरफ खड़े हैं, अगर आप नहीं चाहते हैं कि लोग इस तरीके से खड़े हों तो आपको अभी भी सबक लेना है, लेकिन नहीं ले रहे। मैं लाल किले पे भारत की राजधानी लाल किले पे खड़ी हूँ। दोषी तो आज लोगों ने चर्चा यहाँ खड़े होकर कर रहे थे। जगह ऐसी है कि भगत सिंह जब देश को आज़ाद कराने के लिए पार्लियामेंट में बम फेंकते थे तो किसी के नज़र में वो गलत थे, बुरे थे, लेकिन कुछ की नज़र में वो आज भी स्वतंत्रता सेनानी शहीद भगत सिंह हैं। उसी तरह आज ये HYDERABAD के पुलिस वालों के आप तरीक़ों को कुछ भी कहिए, लेकिन उनको पता है कि उन्होंने जिन्हें मौत के घाट उतारा है वो HYDERABAD की हमारी बेटी के सामूहिक बलात्कार और उसे जिंदा जलाने के आरोपी हैं, जिन्होंने अपना आरोप स्वीकार कर लिया था, लेकिन उन्हें भी पता था कानूनी प्रक्रिया लंबी थी, कुछ होना नहीं था, बच भी जाते, जैसे निर्भया के आज भी जिंदा हैं आरोपी, हम दोषी हमारे बीच में। इसीलिए गलत सही का फैसला करना मुश्किल है। धन्यवाद।
शुक्रिया हमारे साथ बात करने के लिए। तो ये ALKA LAMBA जी थी जो चांदनी चौक से आम आदमी पार्टी से विधायक रह चुकी हैं और अभी फ़िलहाल कांग्रेस में हैं। लाल किले से AR news India के लिए Aqil Raza की रिपोर्ट।